Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम Angel One एप्लीकेशन में basket order किस तरीके से लगानी है और इसके फ़ायदे क्या-क्या है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को एंड तक देखो, काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें पता चलने वाली है। तो सबसे पहले तो लॉगिन कर देना है आपको Angel One के एप्लीकेशन में। यहाँ पे नीचे आपको आना है स्क्रॉल करके, स्क्रॉल करके आने के बाद यहाँ पे आपको basket order दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब ऑर्डर बनाने से पहले या फिर basket बनाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसके फ़ायदे क्या है। अगर आपने एक स्टॉक की लिस्ट निकाली है, उस सारे स्टॉक को आपको एक साथ एग्जीक्यूट करना है, यानी कि मल्टीपल ऑर्डर जो है आपको एक साथ एग्जीक्यूट करने हैं, तो आप basket order का इस्तेमाल कर सकते हो ताकि आपके सारे ऑर्डर एक ही टाइम पे एक ही क्लिक पे एग्जीक्यूट हो जाए। उसके बाद अगर आप ऑप्शंस ट्रेडर हो, ऑप्शंस ट्रेडर्स में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन स्ट्रेटजीज हम यूज़ करते हैं, जैसे बटरफ्लाई स्ट्रेटजी हो गई, आयरन कॉन्डोर स्ट्रेटजी हो गई। तो उसमें क्या होता है, चार लेग्स आपको एग्जीक्यूट करने होते हैं। पुट आपको कॉल करना होता है, पुट और कॉल बेचने होते हैं, एक कॉल, अ, बाय करना होता है, एक कॉल सेल करना होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो वो सारी चीज़ें आपको करनी होती है और एक ही साथ करनी होती है, क्योंकि अलग-अलग आप करते रहोगे तो आपकी प्राइस निकल जाएगी, तो डिफरेंस आ जाएगा, तो आपका फ़ायदा वहाँ पे कम हो जाएगा। तो उसके लिए आपको basket order की ज़रूरत पड़ती है। तो दोनों चीज़ें मैं आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको क्रिएट basket करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि effortlessly manage multiple order with basket order and place up to fifty orders in a single click. मतलब 50 ऑर्डर आप एक क्लिक में डाल सकते हो, ऐसा इन्होंने यहाँ पे बताया है। एक basket में 50 आप डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक रख सकते हो और उसे एक साथ एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो सबसे पहले तो क्रिएट basket करेंगे तो हमारा basket यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। तो सबसे पहले हम स्टॉक यहाँ पे ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे कुछ stocks ऐड करके आपको दिखा देता हूँ और उसे प्लेस कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। सबसे पहले हम स्टॉक ऐड करेंगे टाटा मोटर्स का। तो टाटा मोटर्स, यहाँ पे हमने टाटा मोटर्स सर्च कर दिया है, तो लिमिटेड ऐड करना है। यहाँ पे आप मार्केट प्राइस भी सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ पे लिमिट ऑर्डर भी सिलेक्ट कर सकते हो। नंबर ऑफ शेयर्स आपको सिलेक्ट करना है, जैसे मैंने 5 सिलेक्ट कर दिए, ऐड टू basket कर दिया, हमारा स्टॉक जो है basket में ऐड हो गया है। कुछ और स्टॉक ऐड करते हैं, जैसे टाटा पावर मुझे ऐड करना है, टाटा के सारे स्टॉक मुझे ऐड करने हैं, तो टाटा पावर मैं ऐड करूंगा। फिर यहाँ पे मार्केट सिलेक्ट करूंगा, स्टॉक क्वांटिटी 5 ही रखूंगा और ऐड टू basket करूंगा। अब 2 स्टॉक ऐड हुए। तीसरा मैं यहाँ पे ऐड करूंगा टाटा ग्रुप का एक और स्टॉक जो है टीसीएस, टीसीएस भी मार्केट ऑर्डर 5 क्वांटिटी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, ऐड टू basket. अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि 21,000 की टोटल basket बन गई है। मेरे पास मार्जिन कम है, फंड मैंने ऐड नहीं किया है, फंड ऐड नहीं किया है, फिर भी आप basket बना सकते हो, उसे एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। आप सेव करके रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जब आप फंड ऐड करोगे 2 या 3 दिन बाद, तब आप ऑर्डर एग्जीक्यूट करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो ऑर्डर होती है एक दिन के वैलिडिटी के लिए होती है, ये जीटीटी ऑर्डर जैसा नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो हम इसको सेव भी कर सकते हैं। जैसे मैंने ये, अ, basket बनाई है टाटा की, तो मैं इसको मैं टाटा का नाम दे दूंगा, तो टाटा की basket है ये।
अब जब मैं पैसे ऐड करूँगा तो ये basket एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। अब मार्केट our नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके तीन बज के तीस मिनट तक ही मुझे ये ऑर्डर एग्जीक्यूट करनी है। मार्केट बंद होने के बाद मैं ये basket order एग्जीक्यूट नहीं कर सकता, आप भी नहीं कर सकते, ये आपको जानना है। तो ये हो गया स्टॉक का ऑर्डर basket. अब आपको ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए क्या करना है, सिर्फ प्लेस basket का बटन दबा देना है। जैसे ही आप प्लेस basket करोगे, मार्केट प्राइस के ऊपर अगर आपने सेलेक्ट किया है तो सारे स्टॉक बाय हो जाएंगे। एक ही क्लिक में आपके सारे स्टॉक बाय हो जाएंगे, आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, पेंडिंग नहीं रहेगी आपकी ऑर्डर, मार्केट ऑर्डर पे सारी चीज़ें हो जाएगी। एक ही क्लिक में आपके तीनों स्टॉक बाय हो जाएंगे। यही चीज़ आप सेल के लिए भी कर सकते हैं, यही चीज़ आप डिलीवरी के लिए भी कर सकते हैं, इंट्राडे के लिए भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये तो हो गया पहला तरीका स्टॉक की एक basket बना के उसे एग्जीक्यूट करने का। अब आते हैं हम ऑप्शन ट्रेडर्स की मदद करने के लिए। तो हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे, क्रिएट न्यू basket में हम निफ्टी के कुछ ऑर्डर जो है वो बटरफ्लाई ऑर्डर किस तरीके से लगानी है मंथली एक्सपायरी की, वो हम यहाँ पे बताते हैं। तो सबसे पहले तो हमें निफ्टी के कॉल्स और पुट जो है वो यहाँ पे ऐड करने होंगे। मैं यहाँ पे जो basket है वो बना रहा हूँ बुलिश बटरफ्लाई ऑर्डर के हिसाब से। 19,150 का मैं यहाँ पे जो है पुट बाय करूँगा, वो भी मंथली एक्सपायरी का। मंथली एक्सपायरी कब होती है, मतलब अभी जो मंथली एक्सपायरी है वो 30 नवंबर को है। नवंबर की एक्सपायरी शुरू हो गई है, कल एक्सपायरी हो गई अक्टूबर की और आज से नवंबर की एक्सपायरी शुरू हो गई है। 19,150 का पुट जो है वो मैं यहाँ पे बाय करने वाला हूँ। तो 19,150 का पुट हम बाय करेंगे, ऐड टू basket करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन चेन ओपन हो जाती है। ऑप्शन चेन, अ, यहाँ पे आप देख सकते हो, ऑप्शन चेन में भी आप डायरेक्टली बाइंग सेलिंग कर सकते हैं। वो कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। अब बटरफ्लाई में मुझे दूसरा लेग कौन सा लेना है, 19,500 का एक पुट और एक कॉल बेच देना है। तो मैं वहाँ वो भी यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। 19,500 का जो है मंथली एक्सपायरी का एक कॉल और एक पुट मुझे क्या करना है, बेच देना है। तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर दिया, एक कॉल जो है वो मुझे बेच देना है, तो ऐड टू basket कर दिया। 19,500 का ही यहाँ पे एक्सपायरी पहले सेलेक्ट कर देते हैं, एक्सपायरी का 19,500 का पुट वो भी हमने यहाँ पे सेल कर दिया। तो आप देखते हैं basket में क्या-क्या चीज़ें हैं। basket में 19,150 का पुट हमने बाय किया है, 19,500 का कॉल सेल किया है, 19,500 का पुट सेल किया है। अभी एक और लेग बाकी है, 19,850 का एक कॉल हमें इसमें ऐड करना है, तो वो भी हम कर देते हैं। निफ्टी का 19,850 का कॉल जो है वो हम यहाँ पे मंथली एक्सपायरी का बाय करेंगे। तो यहाँ पे हम बाइंग पे जाएंगे, बाय सारी सी चीज़ें सिलेक्ट है तो ऐड टू basket करना है। अब चार ऑर्डर हमने यहाँ पे basket में लगा दिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक पुट हमने बाय किया, एक कॉल हमने बाय किया, एक कॉल सेल किया और एक पुट सेल कर दिया। अब इस पूरी स्ट्रैटेजी को बोलते हैं बुलिश बटरफ्लाई स्ट्रैटेजी। आप ऑप्शन स्ट्रैटेजी के ऊपर अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो पूरा सिमुलेटर के ऊपर मैं आपको दिखा सकता हूं। उसके लिए आपको कमेंट में लिखना होगा कि सारी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज हमें सिखाएं। अगर ये आप करोगे तो मैं तुरंत सारे वीडियो आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। अब इस पूरे basket को एग्जीक्यूट करने के लिए मेरे पास मार्जिन कितना चाहिए, सत्तर हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये का। अब जब भी मुझे ये basket एग्जीक्यूट करनी होगी तो मैं यहाँ पे पूरा जो है प्लेस basket कर दूंगा फंड ऐड करने के बाद, तब ये मेरा पूरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। एक ही प्राइस पे मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, एक साथ मेरे ये चार लेग्स जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे और मेरी ये स्ट्रैटेजी पूरी की पूरी बन जाएगी। तो ये basket order की मदद से आप कर सकते हो। अदरवाइज़ क्या होगा, आप नेकेड ऑप्शन जब सेल करते हो तो आपको मार्जिन एक दो लाख रुपए के ऊपर लगता है, फिर आप उसे बाय करते हो, कोई ऑर्डर बाय करते हो तो वो वहाँ पे आपको दिक्कतें आ जाती है। तो इसके लिए आप अगर ब्रैकेट ऑर्डर इस्तेमाल करते हो, basket order, sorry bracket order नहीं, basket order इस्तेमाल करते हो तो काफ़ी अच्छी तरीके से आप इसे इस्तेमाल करके एग्जीक्यूट कर सकते हो, ताकि आपको मार्जिन भी यहाँ पे कम लगता है, आपका जो एडजस्टमेंट है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाता है और सारी चीज़ें ईजिली स्मूथ आप एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। तो एक क्लिक के ऊपर ऑप्शन स्ट्रैटेजी में आपको एग्जीक्यूशन करना है तो काफ़ी आसानी से आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ये फ़ायदे हैं basket order के। I hope आपको basket order जो है वो लगाना कैसे है वो पता चल गया होगा। ऑप्शन स्ट्रैटेजी के लिए या फिर डिफरेंट stocks के लिए आप एक क्लिक में मल्टीपल ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हो। चाहे आपने इंट्राडे के तीन चार स्टॉक लेके बैठे हो आप, वो भी आप basket में डाल सकते हो आपके जो ऑर्डर्स है, और उसे भी एग्जीक्यूट कर सकते हो एक साथ। तो वो भी सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी। तो वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट में बता देना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, डाउट है तो कमेंट में पूछ लेना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।